Good morning students, आज इसको ब्लूटर का next topic read करेंगे, pen blocks, these blocks can be used to draw shapes using different colors and pen size, pen blocks में हम क्या कर सकते हैं, जो भी shapes अती हैं, उसको क्या कर सकते हैं, ड्रो कर सकते हैं, different color में, ठीक हैं, next is look blocks, look blocks क्या हते हैं, these blocks change the sprite and background appearance, जो भी ये हते हैं, स्प्राइट इनको क्या कर सकते हैं इनका ग्राउंड यह नीम स्प्राइट मैं इसलिए और फिन आर अलग तरह किया क्या चौट कर सकते हो इन ऑप स्प्राइट इस करें निकटेट्न आप mail जैसे हैं निको जाई करते हो तो फिछाह हें उसलिख ये-देवेट्ट्न करGET वहां by default आपको मिलेगी but you can create a new sprite or import more strides from the library in your project प्रन्तु आप और भी क्या new sprite ले सकते हो और library से क्या कर सकते हो import कर सकते हो scratch provides four different options for adding sprite to your applications scratch क्या कर सकता है four different option करता है new sprite लेने के लिए these options are accessed through the new sprite button यह कहां से मिलते हैं यह प्रिक्षिप कहां पाई जाते हैं new sprite button से फिर क्लिक करने से आपते हैं ठीक है choose sprite from library अगर आपने कोई भी library से sprite choose करना है तो क्या करोगे scratch provide access to different collection of graphic files that you can add to your scratch operation as scratch क्या करता है provides करवाता है different collection type की ठीक है next है हमारा यह step होते हैं मरलब जैसे आगर आपने कोई library से आपने कोई scratch open करना है तो यह step है भी सबसे आपने क्या क्लिक करोगे choose sprite library बटन पर क्लिक करोगे sprite library विंडो पर select the category कौन सी आपको sprite चाहिए क्लिक को आपको चाहिए जो आपको चाहिए उस पर क्या कर दोगे इसको पर क्लिक कर दोगे देन ओके ठीक है नेक्स्ट है हमारा पेंट और create new sprite अगर आप कोई भी sprite लिए उसको क्या करना हो आपने पेंट करना हो बाइज़िंग पेंट new sprite button you can create a new sprite for your project आपने कोई भी sprite के अपने project के लिए क्या करना उसको क्या करना है पेंट करना है तब आप क्या कर सकते हो इसको पेंट कर सकते हो ठीक है next upload sprite from file अगर आपने कोई भी file क्या करनी है upload करनी है ठीक है you can upload any image or sprite from the file store on your computer जो भी file आपके जो भी file store पर रही है उसमें आपका कोई भी image या sprite पर तो इसको क्या कर सकते हो अप लोड कर सकते हो next upload from camera अगर आपने कोई भी camera से क्या करनी है अपने sprite upload करने तो भी आप क्या कर सकते हो तब भी आप इसको अप्लोड कर सकते हो, you can upload your own image or sprite from the camera और web camera अटेज, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, कोई भी image of sprite करना है, camera से तो आपको web attach करना पड़ेगा, और two year computer से आपने वो camera क्या करना है, attach करना है, click on the, click on new sprite from camera button, आपको क्या करना है, इसके लिए new sprite from camera बटन क्या करना है, click करना है, और इसके बाद click on the save button, save बटन पर click रोगे तो वो picture जो है, capture हो जाई, ठीक है, next है, deleting sprite, अगर आपने कोई भी sprite क्या करनी है, delete करनी है, अगर आपने कोई करने राइट क्लिक करना है जो आपको स्प्राइट करना है तो आप क्या करों उसके बार क्लिक हों दा डिलीट बटन नेक्स्ट एप चेंजिंग दा कोस्ट्यूम अगर आपने किसी भी स्प्राइट का कोस्ट्यूम चेंज करना है तब क्या करोगे आज आस प्राइट इस स्मा अगर आप चेंज करते हो तो वह क्या है लग लग डिफरेंट कोस्ट्यूम में आपको दिखाई देने लग जाएगी इसके लिए आपके वाद एक से ज्यादा कोस्ट्यूम होते हैं आलोइंग तो चेंग इस अपेरेंस एस अप्लिकेशन एग्जेकुट्स इस प्राइट मस् अब तो कोस्ट्यूम टैंट यूनिक नेम एड नंबर जो भी प्रते कोस्ट्यूम होता है इन पर यूनिक नेम और नंबर होता है इन इस पेजाम्पल वी है स्लेक्ट बटरफॉलाई अस प्राइव इसका है इसके वह च्टाइव चेंज कर सकते आज के टोपिक हम इतना ही करेंगे बाकिक टोपिक नेक्स्ट क्लास में करेंगे तो आपने इसको क्या अच्छे से अच्छे से रीट करें आइस चैप्टर को और जो भी आपको डिफिकल्ट वर्ड लगते हैं उसको अपनी रफ नोट बुक में राइट करना है थेंक यू एं आपको और जो और विजाए को बाकिन आपको